नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना की तीसरी लहर की दस्तक के बीच महाराष्ट्र से जो खबर आ रही है वो बुरी खबर है कि वहाँ पर एक बार फिर से केसेज बढ़ने लगे हैं और यही वो राज्य है जहाँ पे कि नए वेरिएंट डेल्टा प्लस के सबसे ज़्यादा 21 मामले सामने आए हैं। उनतीस जून को जो रिपोर्ट आई है उसमें आठ हज़ार पचासी नए मामले आए हैं, जबकि एक दिन पहले की रिपोर्ट जो थी उसमें सड़सठ सौ सत्ताईस नए मामले आए थे। इस उछाल के पीछे का जो कारण माना जा रहा है वो टेस्टिंग स्पीड बढ़ाया जाना, क्योंकि सरकार को इस बात की शंका है कि यदि टेस्टिंग करके और इलाज तत्काल शुरू नहीं किया गया तो डेल्टा प्लस बहुत ज़्यादा कहर बरपा सकता है। तो जो एक दिन पहले टेस्टिंग हुई है वो एक लाख नब्बे हज़ार एक सौ चालीस हुई है और उसके पहले जो टेस्टिंग हुई थी वो एक लाख छाछठ हज़ार एक सौ तिरसठ। तो जो केसेज बढ़े हैं उसके पीछे माना जा रहा है कि टेस्टिंग बढ़ी तो केसेज बढ़ गए। महाराष्ट्र में कोरोना के नए वेरिएंट डेल्टा प्लस की मौजूदगी के कारण राज्य सरकार जो है एक्स्ट्रा अलर्ट मोड में है और उसे हर हाल में शुरू में ही वो रोकना चाहती है। अभी जो 21 केस मिले हैं इनमें से सिर्फ एक ऐसा केस है जिसमें वैक्सीन का पहला डोज लगा था, अदरवाइज तब ऐसे केसेज हैं जिनमें कि वैक्सीन नहीं लगी थी। बीते दिनों डेल्टा प्लस वेरिएंट से 80 वर्षीय महिला के जान गंवाने के बाद राज्य सरकार ने सख्ती शुरू की और अब वैक्सीनेशन की रफ्तार बढ़ाकर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के टीकाकरण कराने पर जोर दिया जा रहा है। ठाणे, पुणे जैसे जिलों में मॉल सहित अन्य सार्वजनिक जगहों को खोलने का निर्णय कुछ दिनों के लिए टाल दिया गया है। दुकानें और सार्वजनिक दफ्तर शाम चार बजे तक बंद किए जा रहे हैं। महाराष्ट्र स्वास्थ्य विभाग ने कुछ दिनों पहले एक प्रेजेंटेशन दिया था जिसमें कहा था कि संक्रमण का नया स्वरूप डेल्टा प्लस राज्य में covid-19 की तीसरी लहर का कारण बन सकता है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, राज्य covid-19 कार्यबल के सदस्य और स्वास्थ्य विभाग के सदस्य भी इस बैठक में शामिल हुए थे। ये नया स्वरूप डेल्टा प्लस भारत में सबसे पहले सामने आए delta B one six one seven two स्वरूप में म्यूटेशन से बना है। भारत में संक्रमण की दूसरी लहर आने की वजह डेल्टा ही था। अब केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राज्यों से साफ कहा है कोरोना से निपटने के लिए पांच सूत्रीय रणनीति पे ध्यान दे। टेस्टिंग, ट्रैकिंग, ट्रीटमेंट, वैक्सीनेशन और कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर। मंत्रालय ने कहा है कि राज्यों को केस पॉजिटिविटी रेट, अस्पतालों में बेड की उपलब्धता पे ध्यान देना चाहिए। इसके अलावा जिलेवार रणनीति बनाने पे भी जोर दिया गया है। अगर केस की पॉजिटिविटी रेट बढ़ती है तो अस्पताल में भर्ती होने वालों की संख्या बढ़ेगी, तो तत्काल कंटेनमेंट रणनीति पे भी काम करना होगा। यानी कि तीसरी लहर के लिए अलर्ट मोड में जो है रहने को कहा गया है राज्यों से। तो इससे कोरोना के कहर पे हमारी नज़र रहेगी। जैसे अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।